नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल वी डबल आई सी में और सभी व्यूअर्स का एक बार फिर से लेटेस्ट अपडेट के साथ हार्दिक हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। दोस्तों, जो भी चैनल पर नए हैं और चाहते हैं कि लेटेस्ट अपडेट लगातार मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, अधिक से अधिक वीडियो को शेयर भी करें, पसंद आता है तो लाइक करें, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन पर प्रेस जरूर कर दें। दोस्तों, जहां पर मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग एक और दो में एलाइड विषय का मैटर है, डबल डिग्री का मैटर है और इस प्रकार से दोस्तों कई सारे ऐसे मुद्दे हैं, WAITING वाले अपनी मांग अलग उठा रहे हैं, ट्राइबल डिपार्टमेंट नियुक्तियां नहीं कर रहा है, तो कई सारे विवादों से घिरी ये शिक्षक भर्ती लगातार विवादग्रस्त होती जा रही है। अभी हाल ही में हमने देखा कि शिक्षा मंत्री ने भी काफी विवादित बयान दिया है और इस बयान का आक्रोश और विरोध हर जगह हो रहा है। लेकिन दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डबल डिग्री मैटर को लेकर के। डबल डिग्री का मुद्दा लगातार सुर्खियों में है और जैसा कि मैंने बताया था कि पूर्व में शिकायत की गई थी और स्टार्टिंग में वर्ग एक के चार अभ्यर्थियों को आदेश जारी करके उनकी नियुक्ति को निरस्त कर दिया गया था, उन्हें सर्विस से बाहर कर दिया गया था और उनका मैटर था कि उन्होंने बीएड और मास्टर की डिग्री साथ-साथ की है, यानी कि एक ही सत्र में की है, जो कि यूजीसी 2015 के नियम का उल्लंघन करता है। तो दोस्तों, ये दौर लगातार जारी है और अभी हाल ही में जबलपुर के एक अभ्यर्थी के द्वारा 63 अभ्यर्थियों की सूची जो कि इंग्लिश वर्ग एक से संबंधित है, लोक शिक्षण संचालनालय में उनकी शिकायत की गई है इससे संबंधित कि इन्होंने भी डबल डिग्री ली है और विभाग ने इनको नियुक्त कर दिया है और इनको वेरिफिकेशन में पास कर दिया है, यानी कि इनको वैलिड करार दिया है। और दोस्तों, उसके बाद में लोक शिक्षण संचालनालय हरकत में आया और उन्होंने लेटर जारी करके इसके आदेश जारी कर दिए कि जल्द से जल्द उन डॉक्यूमेंट्स को यहां पर भेजा जाए, जिससे कि फिर से उन डॉक्यूमेंट्स की, उन दस्तावेजों की जांच हो सके और जो भी दोषी हों उन पर कार्यवाही की जा सके। तो दोस्तों, इसी के संबंध में आज की जानकारी है कि कौन कर रहा है इनकी शिकायत, किस प्रकार से कदम उठाया जा रहा है डीपीआई के द्वारा, आगे क्या होगा और WAITING वालों को किस तरह से मिलेगा इसका फायदा। तो आइए दोस्तों जानते हैं एक न्यूज़पेपर की कटिंग के माध्यम से और बिल्कुल वस्तु स्थिति स्पष्ट हो जाएगी कि कितनी अधिक अनियमितताएं और कितनी अधिक लापरवाही बरती गई है डीपीआई के द्वारा, लोक शिक्षण संचालनालय के द्वारा दस्तावेज सत्यापन के दौरान। देखिए दोस्तों, इस न्यूज़पेपर की कटिंग में बिल्कुल स्पष्ट कर दिया गया है कि डबल डिग्री का मैटर क्या है और क्यों किया जा रहा है रिजेक्ट। तो आइए दोस्तों चलते हैं और साथ में ही हम इसका विश्लेषण भी करते चलेंगे और नियमों के बारे में भी जानेंगे। तो इसमें हेडिंग दी हुई है कि एक साथ दोहरी डिग्री यानी कि डबल डिग्री लेने वाले शिक्षकों की खोजबीन, यानी कि ऐसे अभ्यर्थियों की तलाश की जा रही है जिन्होंने कि एक ही सत्र में डबल डिग्री की है और मुख्यतः मैटर दोस्तों है कि जिन्होंने मास्टर डिग्री कर ली है उन्होंने साथ में ही बीएड भी कर ली है। तो स्कूल शिक्षा विभाग के पास पहुंच रही शिकायतें और संभाग में ऐसे कई शिक्षक होने की सूचना। चलिए आगे देखते हैं कि आखिर यूजीसी और अन्य नियम क्या कहते हैं इसके बारे में। तो इसमें है दोस्तों कि स्कूल शिक्षा विभाग में शिक्षकों की नियुक्ति के बाद शिकायतों का दौर शुरू हो गया है।
उच्च माध्यमिक और माध्यमिक शिक्षक पद में भर्ती हुए शिक्षकों के दस्तावेजों में गड़बड़ियाँ मिलना स्टार्ट हो गई हैं। कुछ शिकायतें सच्ची भी आ रही हैं, कुछ शिकायतें झूठी भी आ रही हैं और प्रतीक्षारत और जो अभ्यर्थी हैं WAITING के, उनके द्वारा ये सारी शिकायतें की जा रही हैं। तो दोस्तों, निश्चित रूप से जाँच के बाद में बिल्कुल स्पष्ट होगा कि कौन असली है, कौन नकली है और किस प्रकार से इसकी वैलिडिटी है। तो इसके संबंध में आयुक्त लोक शिक्षण संचालनालय ने जो संचालक हैं, स्कूल शिक्षा विभाग के संयुक्त संचालक हैं, उनको पत्र जारी कर जितने भी संदिग्ध इस प्रकार के शिक्षक हैं उनके दस्तावेजों की छाया प्रति भोपाल भेजने के निर्देश दिए हैं। तो दोस्तों, ये ऑर्डर जारी हो चुका है और मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था, तो यहाँ पर मैं उसको इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ। ज्ञात हो कि नियुक्ति के पूर्व में दो स्तर पर दस्तावेजों की जाँच की गई थी। इसमें जांचकर्ताओं ने दस्तावेजों को सही मानते हुए नियुक्ति के लिए स्वीकृति दी और अब नियुक्ति के पश्चात कई आवेदकों के दस्तावेजों में खामियाँ मिल रही हैं। चलिए, यदि हम एक संभाग की बात करें, क्योंकि सभी को ऑर्डर जारी कर दिए गए हैं, तो जबलपुर संभाग के राममोहन तिवारी जो कि संयुक्त संचालक हैं, वो इसके संबंध में कहते हैं कि संचालनालय की तरफ से कई अभ्यर्थियों की दोहरी डिग्री एक वक्त में होने की शिकायत आई है। इस संबंध में जबलपुर संभाग में भी कुछ मामले कई आवेदकों के दस्तावेजों में खामियाँ हैं और इस प्रकार के जो है मामले मिल रहे हैं। तो दोस्तों, सभी जगह पर इस प्रकार की शिकायतें की जा रही हैं WAITING कैंडिडेट्स के द्वारा और निश्चित रूप से दोस्तों ये सही भी है कि डबल डिग्री जब यूजीसी मान्य नहीं करती है, हाईकोर्ट ने भी मान्य नहीं की है और उसी के आदेश को मद्देनजर रखते हुए डीपीआई ने भी डबल डिग्री को मान्य नहीं किया है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि आखिर रूल क्या है और क्यों गवर्नमेंट इसको मान्य नहीं कर रही है। तो स्कूल शिक्षा विभाग ने पिछले दिनों आधा दर्जन उच्च माध्यमिक शिक्षक और माध्यमिक शिक्षकों के एक वर्ष में दोहरी डिग्री करने के मामले में दोषी मानते हुए नियुक्ति को निरस्त कर दिया गया है। अब दोस्तों, विभाग के पास में इसके संबंध में बिल्कुल स्पष्ट निर्देश थे कि डबल डिग्री को नहीं लिया जाना है और न्यायालय ने भी इसके संबंध में बिल्कुल स्पष्ट कर दिया है, उन्होंने भी याचिका इसकी खारिज कर दी है। तो इस प्रकार से दोस्तों जो डबल डिग्री वाला मामला है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में किसी भी तरह से टेक्निकल गलती कहें या फिर कुछ सेटिंग वगैरह जुगाड़ वगैरह कहें, वो वेरीफाई हो गए थे, लेकिन जब शिकायत मिलने के बाद में फिर से जाँच की गई तो ये डिग्रियाँ डबल डिग्री के रूप में हमारे सामने आई और उनको इस प्रकार से निरस्त कर दिया गया। तो दोस्तों जो विश्वविद्यालय हैं या तो अलग-अलग विश्वविद्यालयों से स्नातक किया हुआ है बीएड के साथ में, और कई लोगों का तर्क ये भी है कि अन्य प्रदेश जब मान्य कर रहे हैं और 2013 की भर्ती में, 2011 की भर्ती में भी इसको मान्य किया गया है, तो अब क्यों नहीं किया जा रहा। लेकिन इन सभी तर्कों को अलग रखते हुए विभाग ने, लोक शिक्षण संचालनालय ने डबल डिग्री के मैटर को निरस्त करते हुए इन सभी की नियुक्तियाँ निरस्त कर दी हैं और आगे भी जाँच जारी है। तो दोस्तों इस प्रकार से जो डबल डिग्री का मैटर है वह यहीं पर क्लोज होता है और निश्चित रूप से दोस्तों आगे भी और भी शिकायतें आने पर लगातार जाँच की जाएगी और डबल डिग्री के अभ्यर्थियों को इस शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया से बाहर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों सीख ये है कि जो भी कैंडिडेट अपना एक साल, दो साल बचाने के चक्कर में यदि डबल डिग्री कर रहे हैं, चाहे वह एक ही यूनिवर्सिटी से करें, चाहे वह अलग अलग यूनिवर्सिटी से करें, या उनका सत्र फाइनल ही क्यों ना हो, किसी भी स्थिति में सेम समय में एक ही सत्र में डबल डिग्री नहीं करना चाहिए। और निश्चित रूप से दोस्तों उसका परिणाम आप सभी के सामने है कि जो जिसके लिए हम तैयारी करते हैं, नौकरी के लिए आवेदन करते हैं और बाद में जब ये स्थिति आती है तो हमारा समय और साल सभी कुछ बर्बाद होते हैं। तो ये एक दोस्तों जानकारी थी और इससे बिल्कुल आप सजग रहें और आगे के लिए सतर्क हो जाएं कि इस प्रकार का मैटर आगे की स्थिति में ना बने। तो मिलते हैं दोस्तों फिर से नई अपडेट के साथ, नई जानकारी के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।